आज हमारे साथ हैं सहदेव जी, जो rss के प्रचारक भी रहे हैं। सहदेव जी, हम आपसे जानना चाहते हैं, जो आप मेवात क्षेत्र से आते हैं, ऐसे क्या कारण है जो मेवात, जो भी अगर हम बात सुनते हैं कि कोई घटनाओं की बात होती है, कुछ भी होती है, तो ज़्यादातर घटनाओं की बात हमें मेवात क्षेत्र से सुनने को मिलती है।
देखिए, मैं अगर मेवात क्षेत्र की बात करूँ तो मैं अगर पूर्व में थोड़ा इससे जाना चाहूँ तो मेवात क्षेत्र जो है ये बेसिकली कोई मेवात नहीं, ब्रज क्षेत्र है। ब्रज चौरासी कोस जो भगवान श्री कृष्ण का लीला क्षेत्र जिसको अपन कहते हैं, ये पूरा मेवात क्षेत्र है। राजस्थान के मेवात में भरतपुर में अगर आप कामा की बात करें जिसको वर्तमान में, तो कामवन क्षेत्र जो इसका ब्रज चौरासी कोस में उल्लेख है। नगर, अगर नगर की बात करें तो उसको ब्रज नगर कहा जाता है। तो ये बेसिकली भगवान श्री कृष्ण का लीला क्षेत्र है चौरासी कोस का। वर्तमान में परिस्थितियाँ इस प्रकार से बनी कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद हुआ, बंटवारा हुआ, तो बहुत सारे लोग पाकिस्तान चले गए, बहुत सारे लोग यहाँ रुक गए। तो मेवात में बेसिकली जो मेव समुदाय रहता है तो वह पूर्व हिंदू है, लेकिन तबलीगी जमातों के माध्यम से धार्मिक कट्टरता उत्पन्न करके और उन्हें मजहबी कट्टर के रूप में रखा जा रहा है। अब संसाधनों का अभाव और बढ़ती जनसंख्या मेवात में एक बड़े अपराध का कारण बन रही है। मेवात में आज़ादी के बाद से ही शिक्षा की ओर ध्यान ज़्यादा नहीं दिया था। जो शिक्षित होते चले गए वो बड़े महानगरों की ओर प्रस्थान कर गए, शेष समाज वहीं रह गया। तो आज आप देखेंगे कि वहाँ पर अपराध की जड़ता इस प्रकार से है कि अगर कहीं साइबर क्राइम राजस्थान में होता है तो उसके लिंक जो है मेवात से जुड़े रहते हैं।
नहीं, हमने वहाँ देखा, जैसे मैं भी वहाँ मेवात क्षेत्र का दौरा किया था कि रास्ते में कई जगह मुझे बोर्ड भी, बोर्ड नज़र आया कि जिसमें लिखा हुआ था ओ एल एक्स से सावधान। ये क्या रीज़न है कि ओ एल एक्स से सावधान, ओ एल एक्स जैसी वेबसाइट से सावधान के लिए लिखते हैं?
ये दुर्भाग्य है हमारा कि अलवर सामरिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। बड़ी बड़ी इंडस्ट्री अलवर में है, भिवाड़ी जैसा औद्योगिक क्षेत्र है, एम आई ए है, लेकिन उसके बावजूद भी जब बाहर से व्यापारी यहाँ आते हैं और इस प्रकार के बस स्टैंड पे या रेलवे स्टेशन पर उतर करके इस प्रकार के बोर्ड देखते हैं, तो मैं मानता हूँ कि कहीं ना कहीं प्रशासन का फेलियर है कि ओ एल एक्स की साइट पर कोई भी वाहन या कोई भी सामान उन्होंने सस्ते दामों में डालते हैं और लोगों को लालच में लेकर के मेवात क्षेत्र में वहाँ बुला लेते हैं, फिर उससे फिरौती मांगते हैं, इस प्रकार की घटनाएं वो करते हैं। साइबर अपराध में अभी वहाँ पर बहुत ज़्यादा काम करने की आवश्यकता है। साइबर थाने खोले भी हैं सरकार ने, पर वो कोई कारगर नहीं है।
तो कुछ विशेष रणनीति बना करके मेवात के इस अपराध को कम करना चाहिए, सरकार से इसकी हमारी मांग है।
नहीं, देख, साथ में देखा जाता है कि जब कभी पुलिस वाले कब बंदिश देते हैं या कुछ करते हैं तो कई थानों की पुलिस को उनको बुलाना पड़ता है, कई थानों की पुलिस एक साथ मिलकर फिर दबिश देती है, उन पे कार्रवाई करती है। तो ऐसे क्या कारण है कि मतलब एक थाना दो थाने की नहीं कर पाती, कई जगह की पुलिस को बुलाना पड़ता है?
उसके पीछे रीज़न है। दरअसल वहाँ जो अपराध में संलिप्त है वो केवल और केवल वहाँ एक ही समाज है, जिसको हम आप आज भाषा में शांति दूत तथाकथित कहते हैं। और शांति दूतों की प्रवृत्ति है कि झुंड में वार करना। कम संख्या में पुलिसकर्मी जब वहाँ पर दबिश देने जाते हैं तो मैंने बहुत देखा है वहाँ पर कि पुलिस के साथ भी मारपीट की घटनाएं हो जाती हैं। अभी तुरंत का अगर मैं आपको पुनीत जी उदाहरण दूं तो नौगांवा के एसएचओ किसी को अरेस्ट करने गए थे, तो आप देखिए कि एसएचओ की वर्दी पाड़ फाड़ दी वहाँ पे। पहाड़ी थाना क्षेत्र में आए दिन पुलिस के पिटने की घटनाएं होती रहती हैं। तो पुलिस भी वहाँ जब कभी भी, अब तो खैर पिछले कुछ समय से हुई नहीं है, क्योंकि अपन यूँ कहें कि उनकी सरपरस्ती की सरकार वर्तमान में राजस्थान में राज कर रही है, लेकिन पूर्व सरकार ने वहाँ पे कुछ कार्रवाइयाँ की तो पुलिस ने अलग रणनीति बना करके काम किया, तो पुलिस को सफलताएं भी मिली, बड़ी बड़ी कार्रवाइयाँ हुई, चोरी की दर्जनों सैकड़ों की संख्या में गाड़ियाँ वहाँ उन्होंने मतलब पकड़ी और कुछ अपराधियों को भी पकड़ा। तो विशेष रणनीति के तहत काम होता है तो उसका लाभ मिलता है। वोट बैंक को देख करके काम करते हैं तो फिर अपराध ही बढ़ता है। ऐसा वर्तमान में मेवात क्षेत्र में देखने को मिल रहा है कि एक समुदाय विशेष को खुश करने के लिए वर्तमान की सरकार जो है उन्हें हर तरीके से संरक्षण उपलब्ध कराती है। अगर मैं आपको यही बात कहूँ तो कामा से विधायक जाहिदा खान पूर्ण रूप से सहयोग, मैं नाम लेकर के इस चीज़ को बोल रहा हूँ आपके चैनल पे, पूरा सहयोग उनका मिलता है उनको। यहीं आप रामगढ़ की विधायक का बात करें तो रामगढ़ की विधायक साफिया खान पूरा सहयोग करती है। एक वाय का आपको चुनाव का बताता हूं 2018 का। साफिया खान जी जब प्रचार कर रही थी तो प्रचार के दौरान उन्होंने एक जनसभा में कहा कि चाहे सर फोड़ना पड़ जाए लेकिन ये चुनाव अपने को जीतना है। तो आप समझ सकते हैं कि ऐसी मानसिकता के साथ ये लोग चुनाव लड़ते हैं, जीतते हैं, तो कहीं ना कहीं जिस समाज से इनको अपेक्षा है, जो एक पोलराइजेशन करके, एक ध्रुवीकरण करके ये वोट लेते हैं, तो उनको तो ये संरक्षण देंगे ही। और संरक्षण में क्योंकि सर्वाधिक रूप से वही लोग इस अपराध में ज़्यादा भागीदार हैं, तो उनको प्रशासन से, सरकार से ये लोग बचाते हैं। इसलिए पुलिस इस प्रकार की कार्रवाइयाँ करने में बचती भी है और करती है तो उसको बहुत सारे थानों की, बहुत सारे जगह की परमिशन लेकर के, बहुत सारी फोर्स लेकर के जाना पड़ता है।
तो इसको क्या सरकार की नाकामी कहें या सरकार की दुष्टीकरण माने या फिर बाद में पुलिस की नाकामी कह सकते हैं इसको?
देखिए, अगर पुलिस की अपन बात करें तो मैं एक संदर्भ लाना चाहूँगा इसमें। उत्तर प्रदेश की पुलिस के बारे में आप और हम सबने पहले भी देखा है कि उत्तर प्रदेश में भी जैसे अपराध के रूप में कहते थे कि शाम को लड़कियाँ नहीं निकल सकती या अपराध बहुत है, तो पुलिस वही थी और वर्तमान में पुलिस भी वही है, लेकिन प्रशासक जो है उस पर निर्भर करता है कि वो अपने कर्मचारियों से, अपने प्रशासन से किस प्रकार से काम कराता है। जो क्राइम की जीरो टॉलरेंस की नीति पर अगर काम करेगा तो मेवात क्या है, पाकिस्तान को भी सुधारने की ताकत हम लोग रखते हैं और सुधारा भी है समय समय पे, लेकिन मन में दृढ़ शक्ति होनी चाहिए कि हमें ये ख़त्म करना है। आप वोट बैंक के आधार पर अगर ये तय करेंगे कि किसको पकड़ना है, किसको नहीं पकड़ना है, किसको कितनी छूट देनी है, किसको नहीं देनी है, तो फिर क्राइम कंट्रोल में नहीं होगा। आपको ये स्वतंत्र संस्थाएँ हैं, पुलिस कर्मियों में पूरा जोश है, जुनून है, काम करने की क्षमता है। कोई भी पुलिसकर्मी नहीं चाहेगा कि मैं पिटूं, कोई भी नहीं चाहेगा कि मेरी वर्दी फटे। वो अपनी ताकत रखता है पूरी तरीके से क्राइम खत्म करने की। लेकिन ये जो सरकार जो बैठी है, जो तुष्टिकरण कर रही है, अब जैसे मैं आपको इसी में एक और संदर्भ जोड़ता हूँ। अभी घाटमीका गांव में दो तस्कर, गायों के तस्कर, और घाटमीका गांव का मैं आपको इतिहास अगर बताऊं तो घाटमीका गांव से ही गौ तस्करी प्रारंभ होती है। बड़े बड़े तस्कर उस गांव में रहते हैं, नासिर और जुनैद, जिसमें एक तो इनामी बदमाश था, पता नहीं ना जाने कौन उनकी हत्या कर देता है, कौन क्या कर देता है। आप ये देखिए कि राष्ट्र सेवा में काम करने वाले, गौ रक्षा के लिए काम करने वाले गौरक्षकों पर आरोप मढ़ करके और गुंडों की तरह पुलिस से काम करवा रहे हैं। जब वो नासिर और जुनैद जो है वो जब इनामी बदमाश थे, तस्कर थे, तब तो इस पुलिस से पकड़ा नहीं गया उनको। और पुलिस से क्यों नहीं पकड़ा गया ये आप और हम अच्छे समझ रहे हैं कि वो पुलिस को मना कौन कर रहा था। और जब उनको किसी ने मार दिया, मारा है कि मर गए कि जो भी है वो एक जांच का पार्ट है, लेकिन आप ये देखिए कि एक दबिश देकर के एक कार्यकर्ता है श्रीकांत, तो उसके घर पे जैसे कोई हमला किया हो पुलिस ने। उसकी श्रीकांत जी की पत्नी जो है वो प्रेग्नेंट थी, बच्चा पेट में मर गया, जान भी जा सकती थी। इस स्तर से एक घृणित कार्रवाई राजस्थान की पुलिस ने करी। और मैं कहूँगा कि राजस्थान की पुलिस ने राजस्थान के मुखिया के कहने पर, क्योंकि वो गृह मंत्री भी हैं, उनके कहने पर ही ये कार्रवाई करी है।
गृह मंत्री है।
और आप यकीन नहीं मानेंगे कि ऐसे तस्कर, इनामी बदमाश जो मर जाते हैं और उनको रोने के लिए, उनको फिरने के लिए हमारे राज्य के मुख्यमंत्री, जिनको कांग्रेसी जिनका महिमा मंडन करते हुए घूमते हैं, वो आप देखिए उनके घर बैठने जाते हैं और राज्य सरकार एक टैक्स पेयर्स के पैसे उनको वहाँ पे सहायता राशि के रूप में दे करके आते हैं। ये अपने आप में तुष्टिकरण को दर्शाता है।
लेकिन आप देखें जो हर पाँच साल में सरकार बदलने का जो ट्रेंड है अपने राजस्थान में, bjp की सरकार रहती है, कांग्रेस की भी आती है, तो क्या bjp की सरकार में फिर इन पे लगाम क्यों नहीं लगी अगर आप कह रहे हैं कि सिर्फ कांग्रेस की सरकार है?
मैं यहाँ आपको बताना चाहूँ, मैं वही पूरे इच्छा शक्ति वाली बात, आप पुराने रिकॉर्ड निकालिए, bhajpa की जब सरकार थी तो मेवात कंट्रोल किया। आप ये देखिए अलवर के अंदर एक एनकाउंटर भी हुआ गौ तस्कर का, जो अलवर शहर से गायों को भर करके लेके जा रहा था। पिछ पूर्ववर्ती माननीय वसुंधरा जी जब मुख्यमंत्री थी तो मेवात क्षेत्र के अंदर गौ रक्षा चौकियां खोली थी राजस्थान पुलिस की। ऐसे ही बड़ी-बड़ी कार्रवाइयां भी ये जो साइबर क्राइम करने वाले हैं, ओएलएक्स पे काम करने वाले हैं, आ, आप एक चीज़ भूल गए, टटलू जो सोने की ईंट और इस प्रकार का जो काम करने वाले हैं, इन पर बड़ी कार्रवाइयां हुई हैं।